ने यथावत देखा और वर्णन किया क्या चर्चा हुई वोले सब देवता लोग ब्रह्मा जी से कहने लगे महराज आपने रावण को उत्पन किया रावण ने आपकी तपस्या कि और आपने वर्दान दे दिया कि मनुष्य और बंदर को छोड़ कर उसे कोई मार नहीं सकता और वो इतना उद्धत है कि हम सभी देवताओं को त्रास दे रहा है हम बड़े दुखी हैं सभी देवताओं ने ब्रह्मा जी से कहा चंद्रमा ने कहा मेरी तो बड़ी दूर्दसा है ब्रह्मा जी ने कहा क्या दिक्कत है तुमको चंद्रमा ने कहा कि अगर मैं बोल दू तो रावण का जो सेवक है वो हमको नाटता है क्या कहता है सेवक कहता है नबोल चंद्रमंद बुद्धी कि चंद्रमा को रावन का नोकर डांट देता हusta यहां मंदबुधि चंद्रमा जुप रहो के जानते नहीं वह रॉपर कदर रा रो डो रो इसे लेकिन रावन के दर्वार में इतना अपमान होता है रावण मुझे डाटता है उसके सेवक मुझे डाटते है प्रमा जी ने का ज्या हुआ ब्रिहस्पती ने कहा कि रावण के सेवक मुझे डाट देते हैं कहते हैं कि स्वल्पम जल्प ब्रिहस्पते जड़मते आये जडमती ब्रिहस्पती चुप रहो जादा मत बोलो ये दशाथी देवताओं भगवान शंकर की क्या दसा थी गोस्वामी तुलसिदाजी वर्णन करते हैं कि रावन संकर जी की रोज पूजा करता थी लेकिन संकर जी के घर आकर के पूजा नहीं करता थी संकर जी को अपने घर बुलाता थी आप आजाना वहीं हम पूजा करेंगे तो समय से भगवान संकर रावन के यहां पहुँच जाते थे और बैठ जाते थे कि रावन खाली हो और फिर हमारी पूजा कर ले तो हम जाएं प्रावन के घर आ जाते हैं, कल्प ना करो, रावन का कितना प्रभाव था उस समय, सारे देवता रावन के आतंक से त्रस्त थे और सब ब्रमाजी को कह रहे थे, आपके कारण सब हुआ, यह सारी बातें कहां हो रही है, दाश्रद्जी के पुत्रकामेश्टी यग्य में, सब देवता अब्रमाजी से कहते हैं आपके कारण ही सभी ये सवनर्थ हुआ आप नो उसे बर्दान देते न वो इतना उद्धत होता अब ब्रमाजी किसको जबाब दे कभी कुवेर बोल रहे हैं कभी बरुन बोल रहे हैं कभी संकर जी कह रहे हैं अब ब्रह्माजी कभी इधर देखें, कभी इधर देखें। किसी के प्रश्ण का उत्तर ब्रह्माजी नहीं दे पा रहे थे ब्रह्माजी की इस दशा को देख करके भगवान को दया आगे। मेरे पुत्र ब्रह्मा को सभी लोग कोश रहें। प्रम्हा को दोस दे रहे हैं, मुझे चलना चाहिए। और उसी समय भगवान भी उसी यक्यमंडप में उन देवताओं के मध्य में प्रगट हो गई। अपने गरुण पर बैट करके भगवान आ गए। ब्रह्मादिक देवताओं ने भगवान को देखा स्थुति के और ब्रह्मादिक देवताओं ने कहा महराज बड़े समय से आप आए। अब रावन के आतंत से आप ही हमें मुक्ति दिला सकते हैं। त्वाम निवोक्षा महे विष्णो लोका नाम हितकाम्यया लोक की हितकामना के लिए हम आप से प्रार्थना करते हैं। रावन के आतंत से आप ही हमें मुक्ति दिला सकते हैं। सारे देवताओं ने जब प्रार्थना की तो भगवान ने कहा अच्छा कोई बात। आप लोग निर्भय हो जाओ। भयम्त्यजत भयम्त्यजत आप लोग निर्भय हो जाओ। अब भयभीत मत हो मैं आ गया हूँ। ब्रमा जी ने कहा अभी तो आप आये हो। आप कहरे हो भय का त्याग करो। भय का जो कारण रावन है वो तो अभी बिद्यमान है। तो हम कैसे भय का त्याग कर सकते हैं। आप कहते हो भयम्त्यजजत वो। तो भगवान ने कहा अब रावन को मरा ही समझ लो क्योंकि मैंने संकल्प कर ली आदे अब रावन को मरा ही समझ लो अब रावन की आयो जादा दिन नहीं है इसलिए तुम भैवीत मत हो भायम त्याज़त भाध्डरम वो हेतार्थम युधिरामण आपके हित के लिए युद्ध में मैं रावण को मार दूंगा ब्रह्मादिक देवताओं ने कहा रावण को आप मार दोगे लेकिन उसके नाती पोता तो और खतरनाग हो उसका बेटा तो और दुष्ट है मेगनाथ तो भगवान ने कहा सपुत्र पुत्र के सहित उसको मारूगा। ब्रह्मा जी ने कहा रहे उसके नाती पोता जो है वो और बदमास हैं। ऑग्वाने कांचिंता मत करो सपुत्र पूत्रम इसके मंत्रीयों के समन्त्र ज्याथ करों उसके मंत्री ज्याथिब बांदव जो भी उसके तरप से आएंगे उन्साब को में सब्सक्राइब लेकिन मारने के बाद बगवान के ते मार करके मैं चला नहीं जाओंगा इसी प्रतवी पर मैं निवास करोंगा दस वरस सहस्त्राणी दस वर्ष शतानी चो क्या करेंगे दस वर्ष ग्यार हजार वर्स तक तो भगवान कहते हैं बद्स्यामि मानुशे लोके पालयन प्रथवीम इमाम इस मनुष्ट लोक में रहकर प्रजा का पालन करते हुए इस प्रथवी का मैं पालन करूँगा देवताओं के लिए तो भगवान आये रावन का बद कर दिया लेकिन 11.000 वर्स किसके लिए भगवान रहे बोले इस प्रथवी के लिए पालयन प्रथवीम इमाम इस प्रथवी से ठाकुर को बड़ा प्रेम ये कौन है बोले ये भूदेवी भगवान की प्रिया है भूदेवी भगवान की पत्नी है भगवान की दो पत्नीयों का वर्णन है वेद में स्री देवी और भूदेवी स्री देवी माने लक्षमी और भूदेवी माने भगवती भूदेवी इसी को स्री सूक्त में नारायना नुवाक में कहते हैं श्री श्चते लक्षमी श्च पत्नियो अहो रात्रे पारस्वे नक्षत्राणी रूपमस्विनव भगवान की दो पत्नियां स्री देवी और भुदेवी और कृष्णा अवतार में तो दोनों प्रगट रूप में हैं रुक्मिनी और सत्यभामा रुक्मिनी स्रीजी हैं और सत्यभामा भुदेवी का अवतार में रुक्मिनी सत्यभामा अभ्याम सहितम कृष्णमास्त्रय और रामावतार में तो स्री जी सीता के रूप में है और भूदेवी बोले भूदेवी प्रतवी के रूप में इसलिए भगवान भूदेवी का पालन करने के लिए ग्यारहज्जार वरस तक इस धरामंदल पर प्रगट रूप में विराज मान गए और आगे उत्तरकांड में वर्णन है भगवान जब निजधाम गमन करने लगे सर्यू जी के तट पर जाकर भगवान संपुर्ण प्रजा के सहित सर्यू में ज़वश्णान करते हैं निजधाम गमन के लिए उस समय भगवान श्री रगुनंदन जब अपने महल से निकल करके सर्यू तट की और चलते हैं वालमी की रामाण में बर्णन है भगवान चतुर भुज हो गए शंक चक्र गदा पत्म प्रगट भगवान के जितने आयुद थे सब दिप देवता के रूप में प्रगट हो गए एक तरफ स्री देवी एक तरफ भुदेवी भगवान की दोनों पत्नियां प्रगट हो गए ब्रह्मादिक देवता भगवान का स्तवन करने लगे और फिर भगवान अपने परिजन परिचारी का समेत सर्यू के तट पर जाकर परिखनार करते हैं और दिब्य विमान में बैठकर निजदान करन तो भगवान की दो पत्नियों का वर्णन स्री देवी और भूदेवी बगवान कहते हैं कि हम एक ग्यारा हज्जार वरस्ता करह कर इस प्रजबी का पालन करेंगे और अब हम प्रगट होने है जो भ्रमाधिक देवताओंने महां का प्रक्ट होगे भगवान ने कह यह तरजी जो यह कर रहे नहीं कि बेटा बनने जा रहे है राजा दश्रत को में अपना बनाने जा रहा हूं और मैं इनका पुत्रबन करके प्रक्ट होंगा इतना कह करके भगवान अंतरधान हो गए द विश्ट होगे देवताओं के बीच से अंतरधान हुए और तब तक यग्यकुंड से चरू पात्र लेकर हविश्च्यान को लेकर निए